Welcome students in smart globe, myself Shobha Singh, your SST teacher. Dear students, आज जो हम स्टडी कर रहे हैं वो है सिविक्स। सिविक्स का chapter diversity a way of life की स्टडी करेंगे। इस चैप्टर में स्टूडेंट्स हम देखेंगे कि जो डाइवर्सिटी है हमारे इंडिया में वो कहाँ कहाँ पे देखने को मिलती है। डाइवर्सिटी जो है हमारी फैमिलीज़ में कैसे देखने को मिलती है, डाइवर्सिटी जो है वो हमें इकोनॉमिक लेवल पे कैसे देखने को मिलती है, डाइवर्सिटी Caste system में कैसे देखने को मिलती है, तो सोसाइटी में हम किस तरह से डाइवर्सिटी को देखते हैं, ये हम इस चैप्टर में देखेंगे। और चलिए हम चैप्टर को स्टार्ट करें। उससे पहले मेरी एक रिक्वेस्ट कि आप लोगों ने अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 उसको सब्सक्राइब ज़रूर करिए, और अगर पसंद आता है तो एंड में आप उसको लाइक करिए। इसलिए मैं एंड में बोल रही हूँ कि अगर पसंद आए तो उसको लाइक करिएगा। Thank you. Next, diversity in the family structure. Family structure में भी हमको डाइवर्सिटी देखने को मिलती है। टाइप्स ऑफ फैमिली, इंडिया में जो है दो टाइप की फैमिलीज पाई जाती है। First one is nuclear family and second one is joint family. Nuclear family and second one is joint family. A nuclear family is the one where the mother and father live with their unmarried children. ठीक है, जहाँ पे माता पिता जो है अपने अनमैरिड चिल्ड्रंस के साथ रहते हैं वो न्यूक्लियर फैमिली है। Joint family, grandmother, the grandmother, grandfather, uncle, aunt and cousins etcetera live together under a single roof. हमारे इंडिया का ये कल्चर है जॉइंट फैमिली का। इसमें आप अगर देख भी रहे हैं तो देखिए आप इसमें जो ग्रैंड पेरेंट्स साथ में हैं, मदर फादर हैं, अंकल आंट हैं, तो इस तरह से ये हमारी जॉइंट फैमिली होती है। इंडिया में बहुत सारे लैंग्वेजेस बोली जाती है। मराठी है, हिंदी है, तेलुगु, तमिल, कन्नड़ा, बंगला, संस्कृत, उड़िया, Konkani, Gujarati. In India there are 22 languages that have been given the status of national language. मान 22 लैंग्वेज का जो है नेशनल लैंग्वेज का दर्जा प्राप्त हुआ है। These languages are Assamese, Bengalis, Dogri, Bodo, Gujarati, Hindi, Kannada, Kashmiri, Konkani, Maithili, Malayalam, Manipuri, Marathi, Nepali, Odia, Punjabi, Sanskrit, Santhali, Sindhi, Tamil, Telugu and Urdu. Next हमको देखना है डाइवर्सिटी इन सोसाइटी माने Caste system. हमारे इंडिया की जो डाइवर्सिटी है सोसाइटी में वो हमको देखना है। Diversity in society, caste system.
इंडिया में जो Caste system है is peculiar है, मीन्स कि caste system is peculiar in India, माने कि स्पेशल है, एक्सक्लूसिव है। ये Caste system हमें और जगह देखने को नहीं मिलता है, इस टाइप का Caste system कहीं और दिखाई नहीं देता है। सोसाइटी का ये जो Caste system है, ये बिलीव किया जाता है कि जो सोसाइटी का जो Caste system है ये जो है ब्रह्मा की उत्पत्ति मानी जाती है, लॉर्ड ब्रह्मा की उत्पत्ति मानी जाती है कि लॉर्ड ब्रह्मा के मस्तिष्क से, हेड से जो है ब्राह्मण्स पैदा हुए, इनके शोल्डर से क्षत्रिय पैदा हुए और इनके स्टमक से वैश्यास पैदा हुए। क्षत्रिय जो कि रक्षा के काम कर रहे हैं, जो सेना में जो शामिल होते हैं वो माने जाते हैं। ब्राह्मण्स जो कि पूजा पाठ का, धार्मिक क्रियाओं का कार्य करते हैं। अब वह स्टमक से जो पैदा हुए वो वैश्य जो कि बनिया का कार्य करते हैं, भरण पोषण का कार्य करते हैं, उत्पादन का कार्य करते हैं। और जो लास्ट में जो फीट से जो पैदा हुए वो थे शूद्रास। शूद्रा जो कि अपर जो ये जाति हैं इनके जो है सेवा का कार्य करना, इन जाति के द्वारा अपर जाति की सेवा का कार्य करना, ये सबसे निम्न माने जाते थे। सो इस तरह से जो है ब्रह्मा से जाति की उत्पत्ति को माना गया। वेदास ने जब Caste system इमर्ज हुआ तो वेदास में ये चीज़ मेंशन की गई है कि उसको पढ़ने से पता चलता है कि जो पर्टिकुलर जो कास्ट है, पर्टिकुलर कास्ट को पर्टिकुलर फंक्शंस फॉलो करना पड़ता है। मतलब जो कास्ट का जो फंक्शन दिया गया है, सपोज that कि ब्राह्मण्स का जो फंक्शन है कि पूजा पाठ की क्रियाओं को करना, धार्मिक क्रियाओं को करना, तो उनके जो आने वाली जनरेशन है वो भी वही कार्य करेंगी। वैश्यास का जो काम है, भरण पोषण का काम है, उत्पादन का जो काम है, जो व्यापार का जो काम है, वो जो करेंगे वही चीज़ जो है उनकी जनरेशन भी, आगे आने वाली जनरेशन भी सेम कार्य ही करेंगी। शूद्राज जो कर रहे वही कार्य शूद्राज की जो अपकमिंग जनरेशन होगी वो भी वही कार्य करेगी। जो आने वाली जो उनकी पीढ़ी है उनको वही कार्य करने होंगे। इससे क्या होगा, generation should follow the same occupation. अब क्या होता है कि फीलिंग ऑफ सुपेरियरिटी, अब जब चूंकि जो शूद्राज जो कार्य कर रहे हैं, सेवा कार्य और सब कर रहे हैं, तो जो ऊपर वाले जो कास्ट है, ब्राह्मण्स की जो कास्ट है, क्षत्रिय की जो कास्ट है, वो क्या करते हैं, वो अपने से नीचे वाले कास्ट के प्रति उनका जो फीलिंग्स है वो कि उनको ये लगता है कि हम उनसे सुपीरियर हैं। सो फीलिंग्स ऑफ सुपीरियरिटी उनकी बढ़ जाती है, इससे वो एक्सप्लोइटेशन करने लगते हैं। इससे डिस्ट्रस्ट और हेट्रेड की भावना जो है, अविश्वास और उनकी नफरत की भावना बलवती होने लगती है दूसरे कास्ट के प्रति। और वो जो निम्न का जो कास्ट के लोग हैं, जो लोअर कास्ट के लोग हैं, उनको जो है लोअर लैडर के जो लोग हैं उनको वो एक्सप्लोइट करते हैं, उनको सप्रेस करने की कोशिश करते हैं।
इसमें घी का काम डालने का जो कार्य किया है वो पॉलिटिकल सिस्टम ने भी किया है। पॉलिटिकल सिस्टम ने जो Caste system है, Caste system को बहुत रॉन्ग वे में यूज़ किया है। जैसे उन्होंने जो इलेक्शन के टाइम इसको कुछ ज़्यादा ही वो करते हैं कि कास्ट के आधार पे, जाति के आधार पे जो है वोट को मांगते हैं। उनके प्रति इन सब सिस्टम से हो ये रहा है कि लोगों में डिस्क्रिमिनेशन बढ़ रहा है, भेदभाव बढ़ रहा है। सो पॉलिटिकल सिस्टम ने जो कन्वर्सेशन किया है वो और भी ज़्यादा रॉन्ग हो गया है, जिससे लोगों के बीच जाति की खाइयाँ बढ़ती जा रही। बट अगर हम देखें प्रीवियस ईयर्स से अब जो टाइम है, इस एरा में वो जो डिस्क्रिमिनेशन है उतना नहीं है जितना कि पहले हुआ करता था। अब जो इंडस्ट्रियलाइजेशन से, ग्लोबलाइजेशन से, मॉडर्नाइजेशन से, वेस्टर्नाइजेशन से क्या हो रहा है कि अब Caste system उतना ज़्यादा बलवती नहीं है। अब लोगों में फ्रेंडली रिलेशन भी होने लगे हैं लोअर कास्ट से अपर कास्ट के बीच में। नेक्स्ट हम देखेंगे diversity in economic field. Diversity in economic field में जब हम देखते हैं तो यहाँ पे ये पता चलता है कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को अगर हम कैटेगराइज करें, क्लासीफाइड करें, सो वो क्लासीफाइड इनटू थ्री टाइप्स में। माने economic activities can classified into three types, तीन तरह से उनको क्लासीफाइड किया जा सकता है। First one is primary activities, second one secondary activities and the tertiary activities. So primary activities में जो है फार्मिंग, माइनिंग और फिशिंग वगैरह होता है, और सेकेंडरी एक्टिविटीज़ में manufacturing, weaving etcetera, and the tertiary activities में टीचिंग, बैंकिंग और ट्रेडिंग। यहाँ पे होता क्या, जो प्राइमरी एक्टिविटीज़ है जो कि प्राइमरी लेवल पे की जाती है, जैसे फार्मिंग, खेती जो है प्राइमरी लेवल पे की जाती है, माइनिंग जो है, जो माइन से हम जितने भी मिनरल्स को निकालते हैं, जो हम लाइक मेटल जो पाउडर जो होता है, आयरन ओर्स वगैरह, जो इस तरह की जो हम एक्टिविटीज़ करते हैं, या फिशिंग जो करते हैं, ये जो है प्राइमरी सेक्टर में आता है। प्राइमरी सेक्टर के जो कार्य हैं उनको सेकेंडरी सेक्टर या टर्सरी सेक्टर वाले उतना वेटेज नहीं देते, उतना प्रिविलेज नहीं देते। और इसी तरह से सेकेंडरी सेक्टर जो है मैन्युफैक्चरिंग का सेक्टर है, और जिसमें जो प्राइमरी सेक्टर से माल लेकर जो कार्य किए जाते हैं और इसमें वीविंग और ये किया जाता है। तो इस तरह से जो टर्सरी सेक्टर है जिसमें कि बैंकिंग का कार्य, ट्रेडिंग का कार्य, व्यापार का कार्य, टीचिंग का कार्य होता है, तो इस तरह से कहीं ना कहीं हमको इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में भी लाइक डिस्पैरिटी देखने को मिलती है। लास्ट हमारा कंटेंट जो हमें पढ़ना है यूनिटी इन डाइवर्सिटी, हम स्टडी करेंगे।
We all are different from one another. हम एक दूसरे से बिल्कुल डिफरेंट है और ये जो डिफरेंस है ना, this difference is called diversity. इसी को हम क्या कहते हैं, डाइवर्सिटी कहते हैं। Understanding diversity is not only an important task, इसको समझना है कोई इम्पोर्टेंट टास्क नहीं, महत्वपूर्ण टास्क नहीं, but it is equally important to accept it. माने केवल वही कि केवल हम इसको समझ लें यही महत्वपूर्ण नहीं, महत्वपूर्ण ये भी है कि इसको हम स्वीकार भी करें, तभी जो है एकता, डाइवर्सिटी जो है हमारी, यूनिटी इन डाइवर्सिटी हमारे देश में कायम रह सकती है। और यही जो है हमारे में ऐड कर सकता है, it add values and meaning to our lives. हमारे लाइफ्स में, हमारे जीवन में जो है जो वैल्यू को और उसके अर्थ को जो है समाहित कर सकता है। Essentials for our overall development, हमारे चहुमुखी विकास के लिए भी बहुत ज़रूरी है कि ये इस तरह की डाइवर्सिटी हो और इस तरह की डाइवर्सिटी को हम एक्सेप्ट भी करें। इंडियंस डिफरेंट जो लैंग्वेज को बोलते हैं एंड डिफरेंट लैंग्वेजेस को वो जो बोल रहे हैं, डिफरेंट लाइक कपड़े टाइप्स के आर्टरीज जो हैं उन्हें वियर कर रहे हैं, डिफरेंट टाइप के ड्रेसेस वियर कर रहे हैं, उनका जो फूडिंग स्टाइल है वो भी डिफर है, डिफरेंट है, उनके रिलीजन अलग है, उनके कल्चर उनका अलग है, उनका ट्रेडिशन अलग है। इनस्टेड ऑफ this वो लोग फिर भी साथ में रहते हैं। यही हमारे हिंदुस्तान की खूबसूरती है, यही हमारे भारत की एक अनेकता में एकता है। स्टूडेंट्स, होप कि आप लोग को मेरा ये जो वीडियो है पसंद आया होगा, और पसंद इन the sense कि आपको समझ में आया होगा। मेरे लिए इम्पॉर्टेंट ये है कि आपको ये समझ में आना चाहिए। और अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब तो करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि मेरे आने वाले वीडियोज़ आपको इजीली मिलें। और सब्सक्राइब करने के लिए आपको रेड बटन पे क्लिक करना है, रेड बटन को प्रेस करना है जहाँ पे सब्सक्राइब लिखा है, और इसमें कोई भी पैसा नहीं लगता है, ये टोटली फ्री है, कोई पैसा आपको खर्च नहीं करना पड़ता। Thank you.